हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल Educational Gallery में। दोस्तों, आपने क्लास नाइन्थ में, क्लास नाइन्थ का एक टॉपिक है concentration term, concentration, all right. तो concentration आपने solute, सॉल्वेंट और solution के बारे में पढ़ा होगा, उसी में एक टॉपिक है concentration, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वहाँ से आपको जब भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो आसान क्वेश्चन तो जहाँ solute और सॉल्वेंट दिया रहता है, solution निकाल के आप आसानी से उसका परसेंटेज निकाल सकते हैं कि वेट बाय वेट परसेंटेज कितना है, वेट में वॉल्यूम परसेंटेज कितना है, वॉल्यूम में वॉल्यूम परसेंटेज कितना है। लेकिन कभी-कभी क्वेश्चन थोड़ा आ, इस प्रकार का फ्रेमिंग कर दिया जाएगा ना, आपको देखने में बड़ा ही अजीब लगेगा, लगेगा ये क्वेश्चन हमसे नहीं हो सकता है। लेकिन यदि आप उसको एक बार कोशिश कर लीजिएगा, सीखिएगा तो बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है। जो क्वेश्चन अभी हम डिस्कस कर रहे हैं ये देखने में भले ही आपको समझ में नहीं आएगा पहली बार में क्वेश्चन, लेकिन आप इसको पेशेंटली अगर इसको सीख लेते हैं तो अगली बार जब भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा ना तो आराम से आप रुक के इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये हो जाएगा। बहुत आसान क्वेश्चन होता है, बस इसको एक बार समझने की आवश्यकता है। देखिए क्वेश्चन पहले हम पढ़ के बताते हैं, फिर आगे डिस्कस करेंगे। देखिए 300 gram solution of 20% weight by weight NaOH is mixed with 200 gram of solution of 10% weight by weight of NaOH. Then calculate percentage of NaOH in the resulting solution. सबसे पहली बात तो क्वेश्चन जो कुछ इस प्रकार का आपका इनकम्प्लीट क्वेश्चन है दोस्तों, ये पूरी तरह से कंप्लीट क्वेश्चन नहीं है। यहाँ दो solution लिया है, एक solution ऐसा है जिसका solution का वेट कितना हमको मास दिया है 300 ग्राम, और उसमें जो वेट बाय वेट परसेंटेज दिया हमको solution का 20% दिया हुआ है। फिर एक दूसरा solution है, इसको आराम से नाम बताना चाहिए कि हमारे पास एक solution ए है जिसमें solution का मास है 300 ग्राम और उसका परसेंटेज वेट है 20%, इस प्रकार से देता तो क्लियर रहता। और दूसरा solution है जिसमें solution का वेट है उसमें 200 ग्राम और उसमें जो है परसेंटेज वेट बाय वेट कितना है solution का तो 10%। तो दो solution है अपने पास, दो solution दिया हुआ दोस्तों, और उसमें हमको पर फिर पता करना है कि इसके बाद जो रिजल्टिंग solution बनेगा, देन कैलकुलेट। ऑब्वियसली बात है दोनों solution को हम ऐड करेंगे तो हम रिजल्टिंग solution बनेगा। अब आप बताइए रिजल्टिंग solution जो बनेगा उसका मास कितना होगा solution का, तो 300 ग्राम पहला solution का, दूसरा solution का मास है 200 ग्राम, तो टोटल मास कितना हो जाएगा हमारे पास 500 ग्राम। तो solution का मास तो निकल गया आपको 500 ग्राम, लेकिन क्वेश्चन पूछ रहा है calculate percentage mass of NaOH। NaOH का परसेंटेज मास पूछा, पूछ रहा है solution में, जो solution तैयार होगा उसमें NaOH का आपका परसेंटेज मास पूछ रहा है, तो ये कहाँ से लाएंगे दोस्तों। तो उसके लिए देखिए पहली बात तो आपको NaOH का मास निकालिए दोनों solution में। Solution जो ए हमारा है 300 ग्राम जो solution है इसमें NaOH का मास कितना था, और जो 200 ग्राम solution है इसमें NaOH का मास कितना था, दोनों यदि आप solution का मास निकाल लेते हैं देन बड़ा ही आसान हो जाएगा। NaOH का मास अपन टोटल solution का मास इंटू 100 कर देंगे, हमारा परसेंटेज आ जाएगा। तो देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे, एक बार सीख लीजिए, ये क्वेश्चन आपके लिए आ, आसान हो जाएगा। उसके बाद देखिए पहला जो solution है हमारा 300 ग्राम solution है, और इसका परसेंटेज वेट बाय वेट दिया हमको twenty percent weight by weight. ये CONCENTRATION दिया हुआ है और CONCENTRATION हम जानते हैं CONCENTRATION इक्वल्स टू क्या होता है, हम थोड़ा शॉर्ट में लिख रहे हैं, आप जानते होंगे CONCENTRATION, चलिए इसको पूरा लिख देते हैं। CONCENTRATION वेट अपॉन वेट क्या होता है, mass of solute, mass of solute upon mass of solution, mass of solution into hundred, ये हमारा CONCENTRATION होता है दोस्तों। ऑल राइट, तो देखिए हमको पहला का CONCENTRATION तो दिया हुआ कितना, ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी परसेंट को यहाँ ट्वेंटी रख देते हैं। मास ऑफ solute मतलब NaOH, यहाँ हमारा solute कौन है दोस्तों, NaOH, तो NaOH का मास कहीं नहीं दिया हुआ। देखिए ये जो थ्री हंड्रेड ग्राम दिया है ये solution का मास दिया हुआ है, ये जो टू हंड्रेड ग्राम दिया है ये solution का मास दिया हुआ है। ऑल राइट, टू हंड्रेड ग्राम दिया हमको solution का मास दिया हुआ है, तो हमको NaOH का मास दोस्तों कहीं नहीं दिया हुआ, तो ये हमको निकालना पड़ेगा। तो नहीं पता है तो मान लेते हैं एक्स, NaOH कितना हो गया हमारा, एक्स मान लेते हैं यहाँ पर, अपॉन मास ऑफ solution. देखिए मास ऑफ solution हमको थ्री हंड्रेड ग्राम solution है, स्पष्ट लिखा हुआ है, ये आपको पढ़ने आना चाहिए। थ्री हंड्रेड ग्राम solution मतलब solution का मास दिया थ्री हंड्रेड इंटू हंड्रेड, जो हमारा फॉर्मूला वाला है दोस्तों, हंड्रेड कर दिए। यहाँ से देखिए आप इसको एक सौ या तीन सौ, ये तीन इधर जाएगा तो एक्स मतलब मास ऑफ solute, एक्स के हमारा मास ऑफ solute है in solution A, mass of solute या इसी को हम NaOH लिखेंगे इन फर्स्ट solution. जो पहला हमारा solution था उसमें हमको solute का मास या NaOH का मास जो आ गया पहला solution में कितना आ गया है उसका हम माने थे एक्स, ये हमको आ गया है सिक्सटी ग्राम, ये दोस्तों सिक्सटी ग्राम आया है। नेक्स्ट देखिए इसी प्रकार से हमको दूसरा भी solution दिया हुआ है। सेकंड solution अपने पास क्या है, सेकंड solution अपने पास देखिए इसमें हमारे पास दिया हुआ है टू हंड्रेड ग्राम, टू हंड्रेड ग्राम क्या है हमारे पास, टू हंड्रेड ग्राम solution है और इसका वेट बाय परसेंटेज कितना दिया है, वेट बाय वेट ये देखिए टेन परसेंट, टेन परसेंट दिया हुआ है इसका परसेंटेज वेट बाय वेट, ये CONCENTRATION आपको टेन परसेंट दिया हुआ है। सेम इसी प्रकार से कर देंगे, concentration equals to concentration weight upon weight क्या होता है, mass of solute, mass of solute upon mass of solution into hundred. तो CONCENTRATION दोस्तों हमको यहाँ दे दिया है टेन परसेंट, तो टेन का टेन लिख दीजिए। मास ऑफ solute यहाँ भी हमको नहीं पता है, solute हमारे पास दूसरा जो solution है दोस्तों वहाँ भी solute का मास हमको नहीं दिया हुआ है, NaOH का मास नहीं दिया, तो यहाँ भी हम क्या मान लेते हैं, वहाँ एक्स मान लेते हैं तो यहाँ मान लेते हैं वाई, अपने मन से हम वाई मान लेते हैं। ऑल राइट, मास ऑफ solution देखिए, मास ऑफ solution हमको दिया है टू हंड्रेड ग्राम, तो टू हंड्रेड को टू हंड्रेड रख लीजिए इंटू हंड्रेड का हंड्रेड, ये फॉर्मूला वाला हंड्रेड था। अब देखिए एक सौ दूनी दो सौ, ये दो इधर जाएगा तो वाई इक्वल्स टू वाई क्या है हमारे पास, वाई है हमारे पास mass of solute, solute in second solution, जो सेकंड solution है दो सौ ग्राम वाला, उसमें हमको solute का मास आ गया है कितना, 20 ग्राम। ऑलराइट दोस्तों, ये 20 ग्राम हमको इसमें solute का मास आ गया है। अब क्वेश्चन को देखिए, अब पूछा है देखिए, then calculate percentage mass of NaOH। NaOH का हमको परसेंट, NaOH का परसेंटेज मास निकालना है solution में, रिजल्टिंग solution. तो रिजल्टिंग solution तो पहले तैयार कीजिए। रिजल्टिंग solution मतलब दोनों solution को हम जब ऐड करेंगे तो जो हमारा solution तैयार होगा वो हमारा रिजल्टिंग solution होगा। देखिए आवर रिजल्टिंग solution, हमारा जो रिजल्टिंग solution, रिजल्टिंग solution मतलब दोनों solution को जब हम ऐड करेंगे तो कितना होगा, एक तो है हमारे पास 300 ग्राम वाला solution और प्लस 200 ग्राम वाला solution, इसका मास कितना हो जाएगा 500 ग्राम। रिजल्टिंग solution का मास कितना हो जाएगा दोस्तों 500 ग्राम, ठीक है। और NaOH देखिए, NaOH का मास हो जाएगा, NaOH का mass total NaOH, total NaOH mass in solution. अब solution में टोटल NaOH का मास कितना हो जाएगा, NaOH एक जगह देखिए हम 60 ग्राम निकाले हैं, पहले solution में NaOH का मास कितना है 60 ग्राम है, दूसरे solution में 20 ग्राम निकाले हैं तो 60 प्लस 20 80 ग्राम। अब हमसे निकालना है, अब क्वेश्चन है कि percentage mass of NaOH in resulting solution, resulting solution में NaOH का परसेंटेज मास कितना है, तो NaOH है कितना, टोटल solution कितना है, निकाल दीजिए। देखिए percentage mass of NaOH in resulting solution equals to total mass of NaOH, NaOH upon total mass of solution, solution into 100। Percentage कब निकालते हैं, परसेंटेज मतलब जब भी हम निकालते हैं किसी भी चीज़ का, आपका किसी भी सब्जेक्ट में जो नंबर आता है दोस्तों, और फिर टोटल को हम ऐड कर लेते हैं, और टोटल कितने मार्क्स का एग्जाम हुआ था आपका, Hindi English math SST मिला के जो आपका नंबर आए हुए रहता है, ऑल राइट, और इसको ऐड कर लेते हैं जो आपने ऑब्टेन किया है, obtained marks upon total marks, कितने मार्क्स का एग्जाम हुआ है इंटू 100 कर देते हैं। वही NaOH कितना आया है टोटल हमको, और टोटल solution का मास कितना है वो इंटू 100 कर दीजिए। आप देखिए NaOH आएगा हमको 80 gram upon total mass of solution हमारे पास कितना है 500 ग्राम, यहाँ निकाले हैं ना, रिजल्टिंग solution का मास कितना है 500 ग्राम, 500 और इंटू 100, यहाँ से हमको परसेंटेज मास ऑफ NaOH आ जाएगा एक सौ पच्चीस पाँच सौ सोलह परसेंट। ये जो 16% आया है यही हमारा रिक्वायर्ड आंसर हो गया, required percentage mass of NaOH in resulting solution कितना हो गया 16%। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, एक बार और देख लीजिए, हम इसको आपको बता रहे हैं।
कुछ नहीं करना होता है दोस्तों, सबसे पहले क्वेश्चन को अच्छे से समझिए। दिया क्या हुआ है, 300 ग्राम solution, solution का मास दिया है 300 ग्राम और उसका CONCENTRATION हमको दिया है 20%। CONCENTRATION आपको समझना होगा, एक बार CONCENTRATION नहीं समझे हैं ना तो ncert निकालिए या लास्ट क्वेश्चन जो हम, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है हमारा वीडियो का, उसमें जाके आप CONCENTRATION समझ सकते हैं। टोटल 3 CONCENTRATION टर्म होता है दोस्तों, एक तो वेट अपॉन वेट, दूसरा वेट अपॉन वॉल्यूम और तीसरा होता है volume upon volume. All right, CONCENTRATION में यही है कि mass upon solute, mass of solute, solute का mass upon total mass of solution into 100 कर देते हैं तो हमारा CONCENTRATION निकल जाता है। CONCENTRATION को ये बताता है ना कि किसी भी, किसी भी solution में, यहाँ देखिए, किसी भी solution में solute कितना है, किसी भी solution में solute कितना है, यही हमको CONCENTRATION टर्म बताता है। CONCENTRATION टर्म हमको यही बताता है कि किसी भी solution में, solution हम जानते हैं solute solvent मिलके ही solution बनाता है, तो किसी भी solution में जो कोई solution है हमारा, मान लेते हैं शरबत एक solution है चीनी पानी का, तो उसमें चीनी कितना है, CONCENTRATION का मतलब चीनी कितना है, उस पानी पूरे solution के अंदर चीनी कितना है, वही हमारा CONCENTRATION होता है। ऑल राइट, तो पहला का एक solution है जिसका मास है 300 ग्राम और उसमें जो NaOH का परसेंटेज वेट कितना दिया है, 20% दिया है, वेट बाय वेट। ठीक है, वेट बाय वेट का मतलब ऊपर भी मास लिया है नीचे भी मास लिया है। वेट बाय वॉल्यूम का मतलब ऊपर मास लिए नीचे वॉल्यूम लिए है। वॉल्यूम बाय वॉल्यूम का मतलब ऊपर वॉल्यूम लिए तो नीचे भी वॉल्यूम लिए है। ऑल राइट, उसको मिक्स किया गया है। देखिए एक ये solution हमारे पास, इसको मिक्स किया गया दूसरे solution से। ये 200 ग्राम NaOH का solution है जो कि जिसका परसेंटेज वेट है 10%। इस दोनों का आपस में क्या किया, मिक्स कर दिया है। जब मिक्स करेगा तो NaOH भी मिक्स होगा। अरे भाई एक शरबत आप बनाए हैं, एक शरबत कोई आपका पड़ोसी बनाया है और दोनों शरबत को मिक्स कर दिए। अब हमसे पूछ रहा है कि बताओ टोटल चीनी कितना है, तो आपने कितना चीनी ऐड किया था, उसने कितना चीनी ऐड किया था, वो चीनी को ऐड कर दीजिए। टोटल आप कितना पानी लिए थे, उन्होंने कितना पानी लिया था, दोनों पानी को ऐड कर लीजिए और दोनों को डिवाइड कर दीजिए, इंटू हंड्रेड कर दीजिए। इसी से क्या हो जाएगा हमारा एंड टोटल जो है शरबत में चीनी कितना लिए हैं पता चल जाएगा। तो सेम वही है, हमसे पूछ रहा है कि percentage mass of NaOH in resulting solution. इस दोनों solution को जब हम मिक्स करेंगे तो जो रिजल्टिंग solution तैयार होगा उसका मास पहले तो कितना होगा दोस्तों, तो 300 ग्राम ए का था, 200 ग्राम बी का था, मान लेते हैं ए बी, तो मास तो solution का हमको पता गया 500 ग्राम, लेकिन NaOH, इसमें NaOH कितना है, इसमें NaOH कितना है, ये तो हमको नहीं पता है ना, तो बस वही NaOH पहले निकालिए, मतलब मास ऑफ solute निकालिए। तो CONCENTRATION टर्म के जो फॉर्मूला से हम, अ, मास ऑफ solute निकाल लेंगे। Concentration equals to weight by weight, mass of solute upon mass of solution into 100, और, अ, उससे हमको NaOH आ जाएगा पहले solution में 60 ग्राम। उसी प्रकार से सेकंड solution का जो, अ, परसेंटेज वेट वाले दिया है 10% और solution का मास दिया है 200 ग्राम, तो यहाँ से भी CONCENTRATION टर्म से हम निकाल लेंगे, अ, NaOH का solution का मास निकाल लेंगे तो ये निकलेगा हमको 20 ग्राम। अब हमारे पास NaOH टोटल आ गया है कि उसमें NaOH कितना था, इसमें NaOH कितना था, टोटल NaOH हमको पता चल गया है। तो रिजल्टिंग solution का मास कितना होगा, 300 ग्राम पहला solution था, दूसरा ग्राम दूसरा solution था 200 ग्राम, तो 500 ग्राम solution का वेट आ गया। और टोटल NaOH कितना हो गया जो हम निकाले हैं, एक तो 60 ग्राम, दूसरा 20 ग्राम, तो ये हो गया 80 ग्राम। बस टोटल हमको NaOH कितना आया है और टोटल हमारे पास मास कितना था solution का, दोनों को डिवाइड कर दिए इंटू 100, तो 16% आ गया। ये हमारा रिजल्टिंग solution में परसेंटेज मास ऑफ NaOH निकल गया। अगर ये क्वेश्चन दोस्तों आप समझ गए होंगे तो एक क्वेश्चन देखिए, ये आपके लिए है, ये क्वेश्चन आपके लिए है, आप ज़रूर इसको बनाइए और इसका आंसर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अगर आपको नहीं आ रहा हो ना तो हम इसका भी आ, एक नया वीडियो आपके सामने अपलोड कर देंगे। वो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पहले आप खुद से बना के देखिए, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिए और ये क्वेश्चन का भी आंसर हम आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। सेम क्वेश्चन है, देखिए 300 ग्राम 30% W by W, weight by weight है, फिर दूसरा solution है 500 ग्राम है, 40% वेट बाय वेट है, और इसमें हमसे पूछ रहा है कि what is weight by volume NaOH if density of the final solution. यहाँ डेंसिटी बस आपको दे दिया है, तो डेंसिटी दे दिया है और साथ साथ वॉल्यूम निकालना है, तो density equals to mass upon volume, बस डेंसिटी को रिप्लेस करके वॉल्यूम निकाल लेना है, आराम से ये क्वेश्चन बन जाएगा। इसका आंसर बताइएगा, हम इसको नेक्स्ट वीडियो में आपको इसका जवाब देंगे। और वीडियो कैसा लगा दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपको आपके एग्जाम से रिलेटेड बहुत सारा कंटेंट हमारे चैनल पे मिल जाएगा। कोई क्वेरी हो तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम उसका रिप्लाई करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।